पिगना हर्ता श्री गणेशा, श्री गणेशा, श्री गणेशा गणेश का क्रूध अपने चरम पर पहुंच गया है नाथ, आ वहाँ जाईए और गणेश को शांत करने का उपाय कीजिए पुत्र गणेश, शांत हो जाओ पुत्र, अपनी स्वास से मेरा किर्चाव बंद करो कप्ती निरलेज असर, तुम जीवित रहने के योगे ही नहीं हे ब्रमदेव, माता, मैं आप दोनों की पूजा से अत्यंत प्रसन्न हुआ आप दोनों ने अपनी भक्ती के उदाहरन से ये स्थापित कर दिया कि यदि व्यक्ती का उद्देश पवित्र हो, उसका हिरदय निर्मल हो, तो फिर कोई भी बुरी शक्ती उसके लक्ष प्राप्ती में बाधा नहीं बन सकती क्योंकि जिनके विचार शुत है, निर्मल है, भगवान भी उनी का साथ देने के लिए प्रेरित होते है आप दोनों की भक्ती से प्रसन्न होकर, मैं आप दोनों को संपन्नता का आशीश देता हूँ ये सभी तो मात्र सांसारिक वस्तुएं हैं, जीवन में सुख पाने के लिए इने प्राप्त करना आवश्यक भी है किन्तु भोग के इन वस्तुओं से अत्यदिक मोह करना उचित नहीं आप दोनों इनका आनन्द उठाते हुए भी अपनी भक्ती और निष्ठा को सदा बचा कर रखियेगा क्योंकि मनुष्य जीवन का परम लक्ष्य तो मोक्ष की प्राप्ती है और जो भगवान की भक्ती से ही संभव है मेरा आशीश सदैव आपके साथ है किन्तु मुझे अभी यहां से प्रस्थान करना होगा माता आप दोनों का कल्यान हो भगवान के लिए उसका भक्ती सर्वोच है दुर बुद्धी मेरे भक्तों को पीड़ा देकर तुमने बहुत बड़ा अपराद किया है जिसका दंड आप तुम्हें अवाशिप्राप्त होगा आप नए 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 प्रत्थम पुज्य गणेश अब मेरे जीवन तो मिट रहा है कें तो अभी ये शत्र तो नहीं मिटी है मेरे बाद मेरे पुत्र तुमसे युद करेगा उसके पास चाथ उसके पुत्र ये युद्ध इंडिरंद चलता रहेगा इस युद्ध को तुम कभी जमात नहीं कर सकोगे ओम नमाशिवाई ये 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 श्याइ करतो करते में करताव कर दो मिष्क कनेश का क्रूथ अपने चरम पर पहुंच किया है कनेश जी का क्रूथ तो कर्शना की रूप में जाहो ते शाओ में द्वानित हो रहा है नाथ गनेश इतना क्रोधित क्यों है मैं बिंती करती हूँ आ वहाँ जाईए और गनेश को शांत करने का उपाय कीचिए इतना क्रोध इतना क्रोध मुझे कैसे आ गया और क्यों मुझे क्रोध के इस आवे को धामना होगा फूपा जी यहां है वो अवश्य यहां शांती स्थापित कर देंगे पुत्र गनेश शांत हो जाओ पुत्र इतनी क्रोधित क्यों हो तो, ओम नमस्षिवाए मैं सभी को गनेश के विरुद्ध कर दूँगा मैं गनेश को ऐसा क्रित्त करने पर विवश कर दूँगा कि सभी उसको आयोग महादे बुत्र माल रहें जैसे अभी तक मैं रहा हूँ प्रतीत होता है फूपा जी की बातों का प्रभाव मेरे दूसरे प्रतीरूप योद्धा गनेश पर हो रहा है वो शान्त होता दिख रहा है पुत्र गनेश इतना तुसाहस कि कोई मेरा सामना करे मेरे समक्ष आकर मुझे टोके इसका दंड अवश्च मिलेगा आपको पुत्र गनेश शान्त हो जाओ पुत्र अपनी स्वास से मेरा किचाओ बंद करो ये हो क्या रहा है गनेश जी ब्रह्मदेव को अपने भीतर क्यों कीच रहे है गनेश जी अपने विक्राल योद्धा रूप में यह यह कैसा अनर्द करने जा रहे स्रिश्ची के रिचेता हैं ब्रह्मदेव यदि उन पर संकट आया तो समस्त स्रिश्ची पर संकट आए पुत्र गनेश यह क्या कर आयो तुम आमने मुझे टोका क्यों क्यों डोका आमने मुझे यह गनेश जी ब्रह्मदेव के प्रती इतने कठोर के ओए जिक कैसा को ख़ोधावेश है उनका एक क्या कर रहे हैं इस तुम गरिश ने तो जैसे निषच्च कर लिया है वो शांत नहीं होगा मेरा क्रोध अभी शांक नहीं होने वाला गणेश रुक जाओ पुत्र गणेश, ब्रह्मदेव को मुक्त कर दीजे, अनेथ आनर्थ हो जाएगा नहीं करूंगा, कतापी नहीं करूंगा रुक जाइए गणेश जी, शांत हो जाइए रुक जाइए गणेश जी, रुक जाइए गणेश जी रुक जाइए यथी गणेश की सूर ने मुझे अपने भीतर खिच लिया तो मैं इस अनंद अंदिकार में समाइद हो जाओंगा यह तो यह तो गनेश जी का स्वार है किन्तु किन्तु गनेश जी ने तो कुछ कहा ही ने तो फिर ये ये स्वार किसका है एक और गनेश जी यहां दो-दो गनेश जी कैसे उपस्तेत हैं ये, ये कैसे संबब है? गनेश, गनेश, शान्त हो जाओ. ये क्या हो गया है मुझे? क्रोट के ऐसे भीशन आविग में क्यों बहा जा रहा हूं मैं? नहीं, मुझे शीक्र कुछ कर इस क्रोट के उन्मान, अन्यथत जिसकिसी शक्ति के भी प्रभाव में हूं मैं, उससे स्वयम को मुक्त होना होगा. ऑर जसस स्वयम को में होगा। यह यह कैसा अनर्थ करने जा रहा था मैं क्या क्या हो रहा था यहां फूपा जी क्या मैंने आपको हाँ अपने क्रोध के आवेग में तुम फूपा जी को खशती पहुचाने का प्रयास कर रही थे मुझे खशमा कर देजिए फूपा जी ज्यात नहीं अचानक किसके प्रभाव में क्रोध के ऐसे अति रेक में बह गया मैं खशमा कर देजिए मुझे गणेश ततकाल अपनी वास्तिवी कवस्था में आओ अभी इसी खशन कनेशिया आप दो रूप में प्रकट हो गए और क्यों सुर्य देव मेरे भक्तों ने मेरी पूजा का संकल्प किया था किन्तो असुर दुरबुद्धी उनके संकल्प में विग्नुदपन कर रहा था तो मैं वहीं अपने भक्तों के साथ रुख गया जिससे वो निर्विगन अपनी पूजा संपन्न कर सके किन्तु मेरा विक्राल योधा स्वरूप इस संकट को मिटाने के लिए दुर्बुद्धी का अंत करने के लिए यहां प्रस्तुत हुआ गनेश जी आपकी लीला तो अद्भुत है आपने एक भक्त की भक्ती का मान भी रख लिया और दुर्बुद्धी रूपी संकट का भी अंत कर दिया धन्य है आप यदि भग्वान भक्तों की रक्षा नहीं करेंगे तो संसार में धर्म की सत्ता कैसे स्थापित होगी गनेश जी अब जब दुर्बुद्धी का अंत होई चुका है गनेश जी अब जब दुर्बुद्धी का अंत होई चुका है तो आप दुनों पुना एकी कर क्यों नहीं हो जाते क्यूंकि वायू देव जब तक मैं अपने क्रोध का कारण समझ नहीं लेता तब तक मैं अपने क्रोध स्वरूप को स्वयम से विलग रखना चाहता हूँ ताकि किसी के भी प्रभाव से मेरा क्रोध अनियंत्रित हो जाए तो मैं अपने मूल रूप से स्वयम को शांत रखकर अपने क्रोध पर नियंत्रन पाने में सक्षम रहूँ और अपने भक्तों की रक्षा करना तो हमारा प्रधम कर्तव्य है किन्तु अभी ये कर्तव्य शेश गनेश जिसका और लेक अभी तुमने किया तुमारे भीतर अचानक उत्पन होने वाले करोध का श्रोध शिक्र ग्याद करना भी अतियावश्यक है पिताश्री आप इसके चिंता मत केजिए ये तो मैं स्वयम करने जा रहा था उचित है पुद्र आत्म चिंतन से ही अपने कार्यों का उचित मुल्यान करने में सक्षम होते हैं अपनी भूलों को समझ कर अपने दोशों का निवारन करने के लिए प्रेरित होते हैं इसलिए मैं तुम्हें आत्म चिंतन के लिए एकांत में छोड़ता हूँ फूपा जी मुझे अपने कृत्य के लिए गलानी कम होगी यदी पोत्र तुम्हें गलानी करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है मैं तुम्हें ख्यमा कर चुका हूं पूबा जी पास्त विक्ता में मेरा अनुरोद तो ये था कि आप मा से इस विश्या में कुछ ना कहें अन्य था वो मुझे कही मेरे प्रिय भोजन मोदक से वंचित ही ना कर दें महा देव अब हमें भी चलना चाहिए है प्रणाम प्रभू प्रणाम प्रभू गणेश अब हमें भी प्रस्थान करने की आनुमती दीछें प्रणाम प्रणाम गणेश ये क्या कर रहे थे तुम क्या हो गया है तुम्हे फूफा जी के साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया तुमने फूफा जी के साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया तुमने ये तुम्हे स्वयम भी समझने में असमर्थ हो कि मुझे पर अचानक किसका प्रभाव चा गया था क्रोच से कुछ भी प्राप्त नहीं होता गणेश उसे सदा नियंत्रन में रखना चाहिए तुम मुझे समझा रहे हो तुम? स्मरण नहीं जब चंद्रदेव के साथ वो गटना गटेत हुई थी तब कितने आवेशित हुए थे तुम? तब मैं भी तुमें इसी प्रकार उलाहना दे सकता था ना? मैंने अपने इच्छा से कुछ भी नहीं किया मेरे इस कथन पर विश्वास क्यों नहीं करते हो तुम? मुझे ग्यात नहीं अचानक क्या हुआ था मुझे? अन्यथा, क्या मैं कलपना में भी फूफा जी को शती पहुचा सकता हूँ? बोलो, हाँ, ये तो तुम सर्वता उचित कह रहे हो ये अपार क्रोध का चक्र तो कुछ समय से निरंतर चल रहा है किन्तु अब हमें इसके मूल में भी जाना होगा हाँ, क्योंकि ये घटना क्रम कहां जाकर थमेगा, किसे ग्यात है? कल चंद्रदेव पर तुमने क्रोध किया आज मैं क्रोधवश फूफा जी को ही निगरने चल दिया तो कल तुम मामा जी को अपना आहार बनाने भी पहुच सकते हो फिर क्रोधवश तुम इंद्रदेव, सूर्यदेव और अन्य सभी देवताओं को भी शती पहुचा सकते हो और तो और स्वयम भहिया पर भी आकरमन कर सकते हो मैं नहीं तुम, मैं अर्था तुम समझ गया, समझ गया, हम दोनों एक ही तो है चलो इसकी चर्चा छोड़ो, ये बताओ, तुम क्या, अभी भी क्रोध से प्रभावित हो नहीं ये, ये क्या कर रहे हो तुम, और क्या, तुम्हारे क्रोध को जागरित करने का प्रयास कर रहा हूँ कहो, क्रोध आया तुम्हे अब मैं भी तुमसे वही प्रश्न करता हूँ क्यों, क्रोध आया तुम्हे नहीं, ऐसे तो हम दोनों को ही क्रोध का अभास नहीं हुआ तो इसका आर्थ है, हमारे क्रोध के मूल में कुछ और है और इसका रहस्य शीग्र ग्याद करना होगा हमें वो तो है किन्तों ये हम कैसे ग्याद करेंगे वास्त्विक्ता में उनके दो ही पुत्र है कुमार कार्थिकेजी और प्रथम पूज्य गनेश्ची जिनके चंद दिवस्काउट सफ यहां आज कैलाश में मनाया चांगा गनेश का चंद दिवस महादेव का प्रिये पुत्र गनेश्च तुम मुझे पूछ रहे थे ना क्रोध का अभास हुआ क्या तो हां अब हुआ मुझे अत्यांत क्रोध का अभास अत्यांत क्रोध का गनेश को पुना क्या हो गया है ये ऐसा व्याभार क्यों कर रहा है ओ, ओ, तो क्रोध का श्रोध ये लाल धूम्र है और ये धूम्र तो आकाश मार्ग से अव्तरित हो रहा है जहां आकाश इसके प्रभाव से रक्तवर्नी हो गया है जब हमें ये ग्यात हो ही गया है तो विलम किस बात का हमें यथा शीगर वहां पहुचना चाहिए जो भी इस क्रोध का कारण है अब वही इसके परिणाम का भागी बनेगा मैं तो उसे मसल्ले के लिए आतुर हो रहा हूँ क्या है वो गडिश उसका सामर्थ क्या है प्रथम पूज की उपादी प्राप्त की है उसने क्योंकि महादेब का पुत्र है वो यही है उसके प्रती सभी के इसने ही का कारण किन्तु मैं भी दो महादेब पुत्र हूँ तो मैं अपना अधिकार अवश लूँगा वो सब छेन लूँगा गडिश से जो उसे प्राप्त है उसके पिता का स्ने उसका उच्पद देवताव में उसका स्थान गडिश अभी मेरे प्रिकोप से सामना कहा हुआ है तुम्हारा ये जिसका भी दोश्कृत्य है उसे अब उचे दंड दूँगा मैं क्रोध किसी से भी भूल करवा सकता है इसलिए क्रोध पर नियंतरन आवश्यक है कौन हो तम कौन हो तुम जो यहां आकर मेरे तप में व्यवदान डालने का दुस्सा हस कर रहे हो मैं गडेश मैं गडेश रोप तो इस उचा को अन्य था अन्य था क्या करोगे तुम